मैं RAJU SINGH आप सबका स्वागत करता हूँ। मैं आज अर्थव्यवस्था का एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करना चाहते हैं। यह कॉन्सेप्ट इतना बेसिक है कि यूपीएससी के विद्यार्थी को तो चाहिए ही चाहिए, एक आम आदमी को भी इसकी जानकारी होनी चाहिए। ये टॉपिक है कि Growth Rate को क्यों ऊँचा रखना चाहिए, अर्थव्यवस्था की समृद्धि दर क्यों ऊँची हो। समृद्धि दर ऊँची होने का अर्थ है कि अर्थव्यवस्था का आकार बड़ा होना। अगर हम बात करें कि हमारी जीडीपी यानी एक वित्त वर्ष में अंतिम रूप से उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को जो देश के अंदर घरेलू सीमा में उत्पादन होती हो उसको हम जीडीपी कहते हैं। माना कि यह सौ रुपया है और इसको इस वर्ष अगर हम दस परसेंट की दर से बढ़ाते हैं, यानी कि सौ रुपये को दस परसेंट की दर से बढ़ाएँ तो एक सौ दस होगा। इसका अर्थ है कि अर्थव्यवस्था का आकार दस परसेंट और बड़ा हो गया है, यानी इस दस रुपये की वस्तु और सेवाओं के उत्पादन के लिए अधिक हाथों को काम मिलेगा, जिससे उनकी बेरोजगारी और गरीबी दूर होगी, उनका आय का स्तर बढ़ेगा, जीवन स्तर बढ़ेगा, अपने बच्चों पर शिक्षा, स्वास्थ्य, भोजन, पोषण का इंतजाम कर पाने में वह परिवार सफल होगा। दूसरी तरफ यदि सौ रुपये में यदि सरकार को दस रुपये टैक्स मिलता हो, इसको टैक्स जीडीपी रेशियो कहते हैं, वन is to ten. सौ रुपये में दस परसेंट दस रुपया यदि सरकार को टैक्स मिल रही हो और यदि Growth Rate दस परसेंट और बढ़ा दिया जाए अर्थात एक सौ दस हो जाए, तो अब सरकार को सीधे सीधे ग्यारह रुपये टैक्स मिलने लगेगी, यानी पहले से एक रुपया ज़्यादा। इस एक रुपये से सरकार और अधिक कल्याण के कार्यक्रम शुरू कर सकती है, जिससे लोगों के जीवन स्तर को ऊपर उठाया जा सकता है। राजनीति का सही उद्देश्य यही होता है कि अपने लोगों की जीवन स्तर को ऊँचा उठाना, रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाना, उनके कल्याण के स्तर को ऊँचा उठाना। आप देख रहे हैं कि दोनों ही लेवल पर यह काम हो पा रहा है, लेकिन मूल प्रश्न यहाँ यह आता है कि Growth Rate आखिर कैसे बढ़ेगी। तो जानिएगा कि Growth Rate बढ़ाने का तरीका यह है कि निवेश, इन्वेस्टमेंट अधिक हो और साथ में ICOR incremental capital output ratio ये कम हो। ये इक्वेशन हमको दो मैसेज देता है कि Growth Rate तब ऊंचा होगा जब निवेश का दर ऊंचा होगा, निवेश का दर ऊंचा होगा और दूसरी आईसीओआर की मात्रा कम होगी, इंक्रीमेंटल कैपिटल आउटपुट रेशियो कम होगा। ठीक है, कैसे समझेंगे? माना कि निवेश अगर जीडीपी का 24 परसेंट है और आईसीओआर 4 है तो इसको हम कहेंगे कि 6 परसेंट Growth Rate. यदि हम निवेश को बढ़ा करके 30 परसेंट कर लें और आईसीओआर को घटा के 3 कर ले तो इसका मतलब Growth Rate होगा कितना? 10 परसेंट। तो Growth Rate बढ़ाने का तरीका यही है कि देश में निवेश का स्तर बढ़ाया जाए और आईसीओआर के को कम किया जाए। अब सवाल उठता है कि निवेश कहां से आता है? तो देखिएगा, निवेश दो स्रोतों से प्राप्त होगा। एक हम देश में डोमेस्टिक सेविंग्स कहते हैं, घरेलू बचत कहते हैं, घरेलू बचत कहते हैं। अगर मान लीजिए हम निवेश 30 परसेंट करना चाहते हैं और देश में घरेलू बचत 28 परसेंट हो रहा है, तो शेष राशि हम कहां से लाएंगे? विदेशी पूंजी निवेश से, विदेशी पूंजी निवेश से। और ये आप जानते हैं कि दो स्रोतों से आता है, एफडीआई और FPI, foreign direct investment and foreign portfolio investment. इस तरह से विदेशी पूंजी निवेश से हम बची हुई राशि जुटा सकते हैं, सप्लीमेंट सपोर्ट ले सकते हैं। पर प्रश्न आता है कि घरेलू बचत कहां से आती है? तो घरेलू बचत तीन स्रोतों से आती है। एक को कहते हैं पारिवारिक बचत, फैमिली सेविंग बोलते हैं, पारिवारिक बचत बोलते हैं। और दूसरी है निजी निगम क्षेत्र की बचत, निजी निगम क्षेत्र की बचत। जैसे देश की विभिन्न प्राइवेट कंपनियों के द्वारा जो कुछ भी बचत किया जाता है उसको हम निजी निगम क्षेत्र की बचत कह सकते हैं। तीसरा, सार्वजनिक क्षेत्र की बचत यानी गवर्नमेंट सेक्टर की बचत, सार्वजनिक क्षेत्र की बचत।
तीन स्रोतों से बचतें आती हैं। पारिवारिक क्षेत्र अच्छा बचत कर लेता है, निजी निगम क्षेत्र भी ठीक है, बट सार्वजनिक क्षेत्र की बचत माइनस में हो जाती है। इसीलिए हमारे देश की घरेलू सेविंग्स कम रह जाती है। यदि सार्वजनिक क्षेत्र भी प्लस करने लगे तो हमारा ये लेवल बढ़ जाएगा और साथ में हम विदेशों से पूंजी निवेश प्राप्त करके निवेश का स्तर अगर बढ़ाते हैं तो इससे Growth RATE को बढ़ाना बहुत आसान होगा। और Growth RATE बढ़ाना मतलब अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ाना, और उसमें कुछ इस प्रकार का प्रोडक्शन मेथड अपनाएँ जो ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार सृजित करता हो, तो ग्रोथ विद एम्प्लॉयमेंट का कॉन्सेप्ट हम लोग प्राप्त कर सकते हैं, जो कि अभी देश में ग्रोथ विदाउट एम्प्लॉयमेंट की स्थिति बनी हुई है, जो एक चिंता का विषय है। रोजगार विहीन विकास ये बड़ा चिंता का विषय है। हमें ऐसा करना होगा कि ग्रोथ तो बढ़ाना होगा, साथ में ऐसे उत्पादन मॉडल का उपयोग करना होगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार सृजित हो और लोगों के हाथों को काम मिले। ठीक है, अब सवाल उठता है, दूसरा प्रश्न आपके मन में चल रहा है कि आईसीओआर क्या होता है। लेकिन आईसीओआर जानने से पहले आपको जानना होगा सीओआर क्या होता है। Capital output ratio, capital output ratio मतलब क्या है? पूंजी उत्पाद अनुपात, पूंजी उत्पाद अनुपात। एक इकाई उत्पादन के लिए, एक इकाई उत्पादन के लिए आवश्यक पूंजी की मात्रा को, पूंजी की मात्रा को, मात्रा के अनुपात को सीओआर कहते हैं। कैपिटल आउटपुट रेशियो, पूंजी उत्पाद अनुपात कहते हैं। समझेंगे कैसे? 20 कप चाय बनाने की लागत आती है 100 रुपया। इसका अर्थ होगा कि एक कप चाय की लागत होगी 5 रुपए, अर्थात हम कह सकते हैं वन इज टू फाइव, यानी एक कप चाय बनाने की लागत क्या है? 5 रुपए। यानी पूंजी उत्पाद अनुपात इस तरीके से डिफाइन होगा फाइव इज टू वन, पांच पूंजी खर्च करके एक उत्पाद बनाया जाता हो, तो ये रहा पूंजी उत्पाद अनुपात। अब सवाल उठता है कि आईसीओआर क्या होता है? इंक्रीमेंटल, एक अतिरिक्त इकाई, एक अतिरिक्त इकाई अर्थात नेक्स्ट कप, एक अतिरिक्त इकाई उत्पादन के लिए आवश्यक, उत्पादन के लिए आवश्यक पूंजी की मात्रा के अनुपात को अनुपात को आईसीयूआर कहते हैं, इंक्रीमेंटल कैपिटल आउटपुट रेशियो कहते हैं, या वृद्धिमान पूंजी उत्पाद अनुपात कहते हैं, या सीमांत पूंजी उत्पाद अनुपात कहते हैं। कैसे समझेंगे? अगर हमें इक्कीसवां कप चाय बनानी हो और इसकी लागत बाय the way छह रुपया या पांच रुपया या चार रुपया, पांच मतलब पहले की तरह, छह मतलब बढ़ जाना, चार मतलब घट जाना। अगर चार होता है इसका मतलब आईसीयूआर घटा है, यानी एक इकाई उत्पादन के लिए कम पूंजी की आवश्यकता पड़ेगी, यह बड़ी अच्छी बात होगी। तो आईसीयूआर का कम होना दक्षता को बढ़ाने को दर्शाता है। तो हमारी ध्यान किस बात पर हो? Growth RATE को ऊंचा करने के लिए हम देश में निवेश बढ़ाएं और प्रति इकाई उत्पादन की लागत को कम करें, तब जाके हमारा Growth RATE बढ़ेगा। और Growth RATE बढ़ने से अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ता है, लोगों का जीवन स्तर सुधरता है और सरकार का राजस्व बढ़ने से सरकार भी कल्याणकारी योजनाएं लागू करके फिर अपने लिए वह वोट मांग पाने में सफल होती है। तो ये है concept. Thank you very much. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।